हेलो हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सभी आप सभी आप सभी आप सही बहुत एच्छे होंगे and welcome back to my channel कैसे हो और कैसा चल रहा है आपका पिक बोस सीजन बारा सो मेरा तो सीजनवार आज आज गांगा बहुत अच्zejा रहा बहुत मजयदार हॉ कि यह कुछ कमेडी के सीन जो थे बहुत मज़दार थे ज़सी किसे दीपव और रोमिल बात कर रहे कर रहे थे अपनी वाइब का या फिर उनको ऐसे ही कैजूल बिस कर रहे थे तो मुझे बहुत ही वह एक मजेदार सा लगा सीन सब्सक्राइब कर रहा हूं जब तक मैं घर में हूं तो दस जिन में सब्सक्राइब करूंगा तो वही पर उन्होंने दो और बोला और दो माकी और हैं दो खुबा लड़की का बरत्ते और उसके पड़ा उसके लड़की का बढ़ा रही तरी वही पर ने धिक दिपक बहुत जवर्दस मजे ले रहे थे पीचे से ज़एम्ट का बनाई है बेंस का बचड़ी का बचड़ी में आएंगे गाय की बचड़ी का बचड़ी में आएंगे तो उन्होंने कहीं ना कहीं जो से ही सिरी उस केक को लेकर दोड़ा उनके पूरे एमोस्ट तो को ओ मैं गॉड़ी सब्सक्राइब यार इतना मज़ा आता ना मतलब ऐसी चीज़े देखने में कि देखो आप खुद सोचो इतना सीरियस टास चल रहा था इतना सीरियस सीरियस सीरिस आते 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 और अचान सही एक कॉमेडी सीन ऐसे दिखा देते ना बिग बॉस वाले सब्सक्राइब कर लिए तो बहुत है कॉमेडी सीन था बहुत मज़ा आया जिसके सीन में और अब जल्दी से बात कर लेते हैं आज बिग बॉस में और क्या-क्या हुआ है टास्क कैसे हुआ कौन कों से टास्क हुए सब लड़ाइया कैसे हुए हसी मज़ा हमने देखी लिया है जल्दी से बात कर लेते हैं देखो गेम भई से कंटिनी हुआ इस टाडवा जहां पर सुर्भी और करन अलड़ी बैठे हुए थे जहां पर उनको नाम अनॉंस करना था कि कौन अगली सीजम को देना चाहते हैं जहां पर उन्हें अनॉन्स किया करन ने रोमिल को दिया और सुर्भी ने दिपिका जी को दिया उनको दिया गेम चालू हुआ और गेम चालू होते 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 कहीं ना खहीं जब ऐसी ऐसे कुछ मुश्मेंट्स आये जहां पर दिपिका के आगे रोमिल हार गए और बेसिकली करन की फोट पिक्चर आई थी और सायद करन की पिक्चर करन के लिए काफी बोला हलकी रोमिल उनको समझाने में ऐसा नहीं कि पीछे हट गए या उनको हटा मलब की यह कह दिया कि खीक हो कि तुमारे जुमन करें वह करो ऐसा नहीं था उन्होंने करन को यह लिए बहुत इस्टेंड लिया कि अगर वह 14 जा दिपिका बोल रही थी कि और महानता ही महानता दिखाते आंए वाकी का कोई टास्वास में इतना इन्व वालमेंट नहीं है, उनका और वह महानता की बज़ें से ऐसे हैं और वह सिप मेरे लिए यहां पर एक को समझा रहे थी मेदम आप भी तो डिपिका जी आप करन को एक मौकर दे सकती है जहां डि करन थोड़ा अपसेट होगा थे सीच और करन ने बोला भी ता कि मुझे अब इस बीक में जाना है मुझे अब जाना है रोमिल जो भी है जैसा भी ठीक बोल दिया कोई बात नहीं है बहीं बढ़ी देखो दीपिका जी ने काफी बाते बोली करन के लिए कि वह अपने लिए कुद को ड्रामेटिक कहा है और वो खुद ही एक ऐसे हैं जहां पर खुद के लिए स्ट्वेंड लेते हैं उनकी वही क्याप्टन सी वगरा वगरा अच्छी नहीं थी बागी का सुर्भी की उन्होंने बहुत तारिफ किया दीपिका ने अब देखो वही होता है जहां पर उ जो उनको आगे 14 वीक में जाना चाहिए था विकॉस बात यह थी कि कोई बंदी अकेली है घर के अंदर उनको पता है एक ग्रूप अलग से बन चुका है चार परसंस का और एक ग्रूप दो परसंस का अलड़ी बना हुआ है घर के अंदर और एक अकेली बंदी सर्वाइब कर रही है और उसको पता है उसने उमीद नहीं कोई कैसे भी कि मुझे इन लोगों करते रहना है और मैं कहीं भी हार नहीं मानूंगी मैं चलती रहूंगी और मैं कहीं ना कहीं अपना ये परफॉर्मेंस जो आया है फिनाले का टिक्ट जो आया है मैं इसको जानी नहीं दूंग पहीं भी तो उनके डेडिकेशन को देखके गेम में और जिस तरीके से इस तरीके से किया तरीका ने इतना ऐसा सब्पोर्ट किया सुरुआ और विए और सुर्भी सेब हो गई बैसे सुर्वी फाइनल में जा चुकी है पहली ऐसी हाउस मेट है जो फाइनल में पहुँची है सुर्वी राना जो मैंने कली ही बोल दिया था कि सुर्वी ही जाएंगी विकोज आप भी थोड़ा सोचो इतने टाइम से हम भी विकोज देख रहे हैं दूसरा टास्क भी हुआ टेलीफॉन वाला टास्क हुआ टेलीफॉन टास्क में देखो सब जिसको सिरी दिपिका को सजेस्ट कर रहे थे कि आप ऐसे ऐसे गड़ित लगाना अपनी और दिपक के साथ में भी काफी लोग ने कि तो वही तू ऐसे से काउंट करना यह करना लेकि जन 990 बोला था जन 1990 कुछ ऐसे सेगिंड बोला था और बेसिकली वह आज फाइनल बीक में पहुच गई है पहली हाउसमेड तो अब टू टास्क के बात पर आते हैं बाई पर ही देखो बात हो रही थी लेकिन रोमिल भी कहना कहीं सोचे उन्होंने रोमिल को बहुत कुसी सम छोट मौका दे सकते हैं नहीं सब्सक्राइन बहुत को बात हुच बहुत को जिकलते हैं जोड़्य आएननों को इस भूद को आए कंट नगा आए रही चेंज़िंग और और सीट उन्होंने चेंज की सौमी के साथ में रोमिल ने की सौमी के साथ में और दिपिका जी ने की सुर्भी के साथ में अब ये वड़ा इंट्रेस्टिंग था वही जैसे ही उन्होंने सीट चेंज की बिग बॉस ने पहले ही के लिए रानाउंस कर दिया कि कुछ गेम्स की नियम इस तरीके के होते हैं कि उन्हें मान्या अनिवार होता है और अगर इस टास्क के दौरान या इस गेम पड़ा में यहां पहुच गए हो अगर आप किसी डिसीजन पर नहीं पहुच पाते हो तो सौमी तो अल्रेडी जो फाइनल वीक की रेस से भार हो चुकी है टिकेट क लाकि हो सकता था अगर बिग बॉस वाले यह नहीं करते तो सायथ सौमी अड़ सकती थी और रोमिल को सेप कर देती सुर्भी को ना करती तो फोटो आया था सुर्भी एंड रोमिल का अब देखो इसमें भी बिग बॉस वाले खेले और बहुत अच्छी से खेले उन्होंने वह चीज पहले अनौन्स नहीं की थी उन्होंने वह चीज उसी टाइम पर उसी तरीके में अनौन्स की कि यार एस्टर किसे क्योंकि सुर्भी सौमी ऑब्यसली हमें जब से गेम इस्टाट हुआ पूरा कन्फ्यूस हमें दिखाई दी गेम के दोरान और साइक गाइस सौरी म हां तो उनको बिग बॉस वालों को देखो पहले ही उनको पढ़ा था कि सौमी कन्फ्यूस है कहीना कहीं अपने डिसीजन में वो समझ नहीं पारी अपने मैंट से कि मुझे किसको आगे लेकर जाना चाहिए जब वो रोमिल को भी उन्होंने बोला कि मैं सुर्भी को एक मौक चोगे तो जो लोगों की फोटो आएगी वो इस जो रेस है यह फाइनल वीक के उससे बाहर हो जाएंगे दोनों ही अब देखो उसमें क्या था रोमिल की पिक्चर थी और सौमी की पिक्चर थी सौमी तो अल्रेडी निकल चुकी थी उस गेम से उनको को किसी का नाम देती उ सौमी को कि सौमी को इस रेस में आगे लेकर जाने वाली हूँ अब देखो बही देखो करन ने जाकर बात की दीपक से कि यार आपने मतलब की कब मैं तुरको पहली बोल रहा था दीपक की सौमी को भेजो सौमी को भेजो लेकि अब देखो क्या हुआ लास्त में आके पूरा गेम चेंज हो गया हम पर ही पलटवार हो गया उस गेम का लेकिन देखो चेंज दो सकता था अगर बिगवास वाले अनांस नहीं करते तो डेफिनेटली वह रोमिल पे अड़ी रहती लेकिन उन्होंने पहले ही अनांस कर दिया था उस चीज को तो अब्यसली उनको फिर एक पहुंच नहीं था बही पर ही नेक्स में आए एक राउंट और बागी थ अब देखो दीपक एंड शीरी आए अब बिग बॉस वाले थो बिग बॉस वाले हैं उनको पता है कि शीरी के लिए तो यह कर्मेंस हो नहीं पाएगा और इसलिए तो उन्होंने पिक्चर का भी चेंज कर दिया और लेकर आगए वह दिपीका जी को और शीरी की पिक्चर ल चाहता हूं अपनी बिल्डिंग को वही पर ही दीपक ने नहीं चाहते हैं आपको देना चाहते हैं च्री क्योंकि आप डिजर्ब करते हो आपने इस गेम में बहुत कुछ किया है और बने हुए वह जिस तरीके से मुझे दीपीका जी का थोड़ा नहीं लगता है कि उनको अ सब्सक्राइब करने के लिए और उसके बाद में गेम कर जट निकला कि फाइनल बीक की जो जिनको मिली दाविदार जो बने रेस टू फिनाले के लिए वह बने दीपक सुर्भी एंड डिपीका और उसके बाद में विक बस्वाला ने कोई देर नहीं की कोई जादा ऐसा करन रोए जहां पर दीपक गाना गा रहे थे और करन रो रहे थे बहुत इमोशनल होके वही पर उसके बाद में एक मैं आपको मजाग वली बाद बताई चुकी हूं कि वह स्री और नहीं जिस तरीके से रो अपनी वाइप को केक बेक दिखा के कुछ बोल रहे थे कैमरे के हम और रोमिल ने बीच में उनको थोड़ा सा मिर्च मसाला डालने के लिए या हसी मजाग में बोल दिया कि इसका बड़े उसका बड़े और गाय के बचड़े का बड़े और बहुत सारी चीज़े और लेकर आगे उसमें तो एक यह चीज दिखाई और ऐसा कुछ खास तो ने उनके लिए गाना गा दिया वह एक केरल वाला लड़का एक केरल का लड़का तो जो इसकी दिपक ने बनाया था वह पर अगई और उनका टिशू पेपर लेकर लेकर पहुंच लोगोगोई बात निबाई इस तो कि यह वह ठीक है वह जो चोटा सा हम सो सकते हैं गैस कर स गोई जिसमें खुरा घूपने वाली और दिल में खंजर घूपने वाली ऐसी दोके देने वाली कोई ऐसे इसके उपर गाना वना तो वहीं सोमी ने वह बहुत ही कड़क जवाब दिया मुझे लगता है कि तुमारा फोटो के साथ में तुमारा दमाग भी जल गया है तुमा टैलिफोन बूत की था कि थर्टी थ्रीं मिनिनट्स सब्सक्राइं है विए लोगों केमाजर सुनने तो यह ते जिसवें उनकी स्टाइजी बनाए ते कि हां इतने टाइम पर इतने मिनिट्स हो सकते हैं तो उन्होंने सोचा मैं पैरे लाओंगा मैं मुह से काउंटिंग करूंगा वह लोकी इसना स्टाइजी तक 33mirt तक याँ भाओ पेठा हूँ या नहीं बैठा हूँ और आपको या तो आप उसके आसफास उड़ सकते हो वहएजर को था कि इस पहलना कि आप 33 morts तक बैठ पाई हो या उसे ज जादा हो गया या वगारा वगारा ज़ो हैं वही पर ही देखो उसके बाद में सबसे पहला जो नमर आया वो आया था तीपक का और तीपक को काफी खरीखोटी सुनाई गई कि तुम्हें तुम जिस तरह के से गेम में रहे हो तुम्हारा बिल्कुत स्वीट पन नहीं दिखाए देता तुम एक फेक इनसान दिखाए देते हो तुम दूसरों की सिंपेटी के इन करते हो तुम दो अगले इंसान हो तुम भार जाओगी जब तुम्हें पता चले का काम क्या होता है तुम्हें कोई काम देने के लिए भी अप्रिसीट नहीं करेगा और बहुत साली चीज है मतलब उनके भार को लेके यह वह लेके नौ कि अधिपक का टाइम आया था था तेटीस मिनट से जादा नौ पॉंट जादा टाइम था उनका और फूर्टीट्टीट्व मिनट्स उन्होंने वह बहुत सारी घरगवालों की गल या सुनी उसके बार में सेकी नमर आया सुर्भी का और शुर्भी ने बहुत ही अपने हिस साथ किता पहले ही लगा कर रखा था लिपिश्टिक से लिए से वह पेपर लिखती है यह इतना इंटू इंटू करके यह इतने इतनी मिनिट सेकेंड इतनी सेकेंड बैट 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 इनी सो नब्य कुछ ऐसा बोली थी वह कैमरे के दोरान उनी सो नब्य वहीं काउंट कर सुन भी रही थी अपना काउंट भी कर रही थी जा उनको भी बहुत सारी बात सुनाई कि आप ऐसान फरामोस हो आप ऐसा नहीं मानते हो और भजी-पाजी वाली बात और भी बहुत सारी बाते आई रोमिल ने भी बहुत कुछ बोला सुर्वी ने भी बहुत कुछ बोला सिर उनको कि मैंने ही आपको टास्क में यह सीट दिलवाई है लेकिन आपने मुझसे एक बार भी आके थैंक्यू या ऐसा वैसा कुछ नहीं बोला हो सकता है बोला हो लेकिन भी वस्वालन नहीं देखा जाए हो बहुत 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 सुनाया उनको कि आप फेक हो आप दूसरे लोगों के लिए बोलती हो लेकिन आपका खुद का कोई स्टेंड नहीं है बहुत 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 बहु सो के दोरान वो चीद बोली थी कि सव में आपको कोई बजूत नहीं दिखाये देता है सो में आपको yaptidising नहीं डिखा gör मैंने भार आपकी कर्यार में क्या-क्यानि उसके ऊपरकोई topic ने छटा तो लेकिशे आफ सी बात को बहुत बढ़ाया और आज तक जिसकी रंजी लोगों के लिए भी कुछ का लेना चाहिए वह लोगों को पसंद करें लेकिन बहुत सारी चीज़ा बोली ही मतलब जो भी मन की भड़ा से लोगों को मौका मिल गया बहुत सारी बाते बोली बहीं पर ही देखो दिपिका जी ने हार नहीं मानी और वह कुछ ज्यादा ही साध ख एक्षटा उन्च विजों को सिनी जहां पर वो दिपिका और दीपक यह टास्क हार गए और टिकेट टो फनाले की जो टिकेट थी वो मिल गई सुर्वी को और सुर्वी जा चुकी है फाइनल में कांविचुलेशन सुर्वी पिकॉज आप जिस तरिके से आपने डेडिकिश दिखाई दो दिनों के अंदर वाँ ओकी बहीं पर ही दिपिका को शाइब बहुत सारी चीज़े चुप गई तो जाकर रो भी रही थी जा सिरीन उनको हसाने की खुशिस की अब भौत है ना कोई बात नहीं होता रहता है गीम के दर रहन तो मुझे समझाती हो मैं आपको दो लहां वहीं पर ही रोवेव ने कहा की रोमिल आयोर मी च्रीको बोला कि आपको पता है चौष्वे अच्य आप बैठे हुए है इक पर वह बैठे हुए है सोचो है हैपी किलब मतलब है रोमिल सोच रहे हैं कि मेरे जाने से पहले पहले उनको भी साथ एहसास हो गया कि मैं जा सकता हूं रोमिल के जाने से पहले वो सोच रहे हैं रोमिल की कहीं ना खहीं ये जो हैपी कलब है फिर से थोड़ा जुड़ जाए आपसमें बातचीत हो जाए लेकिन सुरभी का कोई रेस्पंस रही था जाब वो सुरभी को बहुती बात बोल रहे थे हैपी कलब के मेंबर्स और करन भी थे वहां जब बोल रहे थे रोमिल ना का की सुरभी आप अभी इस हपते में कैप्टन हो गई हो आप टिकट जीच चुकी हो लेकिन मैं एक बात बोलना चाहता हूँ कि सोच कर देखो आपकी चाहे हमारा अभी हैपी कलब नहीं है आप मानो चाहे मत मानो लेकिन मैं मानता हूँ सोचो की चौदवे हफ्ते में चार परसंज जो हैबी किलब के थे वो आज भी एक ही टेवल पर बैठे हुए हैं एक ही जगा पर बैठे हुए हैं ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात है और हमारे हैबी किलब का होना भी बहुत बड़ी बात है कहिना भी मतलब की हैबी किलब क मुझे नहीं लगता खुड़ने वाली होंगी सो यह सब हुआ आज और बिग बॉस ने फिर अनाउंस किया नॉमिनेट परसंस जिसमें नॉमिनेट हो गए नॉमिनेट है अभी घर से करन रोमिल सौमी दिपिका श्री तीपक और कल कल आई है आर जे मलीक का सब जानते होंगे उ जिनके घर में जितने फैंस हैं जिनको लोग पसंद करते हैं उनसे वह बाते करेंगे उनसे अपने जो कोश्चन्स हैं उनके मन में जो सबाहल है उनसे उनको किलियर करेंगे उनका उनसे जबाब मांगेंगे और देखते हैं कि इसका क्या जबाब आने वाला है जहां पर जो कोईशन पूछेंगे वो जुरूर डिसकस करेंगे हम लोग और अभी के लिए आपको मेरा कोईशन यही है कि आपको कैसा लग रहा है सुर्भी फाइनल में पहुच चुकी है और रोमिल जहां को सिस कर रहे हैं है पिकलब को जोड़ने के आप उसके बारे में क्या कहते हो और क करन के लिए आप क्या कहना है क्या सोचते हो आप करन के लिए बोवी मुझे बताएं और यह सिरकेसर रोमिल और दीपकी एक कॉमेडी वाली जो साइड दिखा रहे हैं वह आपको कैसी लगी कैसा मज़ेदार था की नहीं था और अभी के लिए चाना तो पढ़ेगा बढ़ेगा जाओंगग का जाओंग जाओंग का बढ़ेदार दे लिए से लिए चाना तो ढ़ेखंग झाली ह।